हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे इस ये छोटे से यूट्यूब चैनल पर। तो आप अगर इंस्टाग्राम पोस्ट या यूट्यूब बैनर या कोई भी जो फोटोज़ है वो आप एडिट करना चाहते हो या बनाना चाहते हो, बिजनेस कार्ड बनाना चाहते हो, तो आप Canva की मदद से आप बना सकते हो। वो कैसे बनता है वो मैं इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना है और वीडियो को देखने के बाद आपको जो सारा प्रोसेस है वो समझ में आ जाएगा और आप भी अपने इंस्टाग्राम के लिए पोस्ट, यूट्यूब के लिए बैनर या कोई भी अपनी फ़ोटो भी आप एडिट कर सकेंगे, वो भी प्रोफेशनल तरीके से। पूरा प्रोफेशनल ही आप जो फोटो है वो बना सकोगे, बैनर बना सकोगे या यूट्यूब थंबनेल है वो बना पाओगे। तो अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको Canva जो है वो ऐप बिल्कुल फ्री है, आप फ्री में प्ले स्टोर में से डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं आपको सिखाऊंगा कि आप कैसे वो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड कर सकते हो। तो आपको जाना है प्ले स्टोर में और यहाँ लिखना है Canva। Canva लिखने के बाद आपको यहाँ इंस्टॉल का साइन दिखेगा। मेरे इस किस्से में मैंने एक Canva एप्लीकेशन है वो मैं डाउनलोड कर रखा हूँ, क्योंकि मैं Canva से ही यूट्यूब थंबनेल, यूट्यूब के लिए बैनर, इंस्टाग्राम के लिए पोस्ट वो सब ही मैं Canva में ही बनाता हूँ। तो मैं इसको Canva को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपको कैसा एक ऐसा इंटरफेस आएगा जिसमें आपको काफ़ी सारा ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको कुछ भी डरने की ज़रूरत नहीं, इस ऑप्शन का आपको कुछ भी करना नहीं। अगर आपको कोई भी डिज़ाइन इसमें से पसंद आ जाए तो उसका भी आप जो है वो एडिट कर पाओगे। आपको स्टोरी बनानी है तो यहाँ से आप स्टोरी भी बना सकते हो। अगर इंस्टाग्राम के लिए पोस्ट बनाना चाहते हो तो इंस्टा इंस्टाग्राम की पोस्ट भी यहाँ काफ़ी सारी है, आप और भी देख सकते हो। मेरा नेट से थोड़ा स्लो चल रहा है। आप देख सकते हो कितनी डिज़ाइन रखी है। आप कोई भी डिज़ाइन को एडिट कर सकते हो, इसमें आपका टेक्स्ट लिख सकते हो, आपकी फ़ोटो ऐड कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। तो यदि आपको आ, तो मैं इसको बैक कर लेता हूँ। होम पे जाने योर स्टोरी, यूट्यूब थंबनेल यहाँ से आप बना सकते हो। पोस्टर बनाना चाहते हो, logo, mobile video, sorry touch हो गया, डॉक्यूमेंट अगर बनाना चाहते हो, रिज्यूमे बनाना चाहते हो, इंस्टाग्राम स्टोरी बनाना चाहते हो, इनविटेशन बनाना चाहते हो, पहले वीडियोस, काफ़ी कुछ आप बना सकते हो। कोई इसमें कोई भी चार्ज आपको देना नहीं पड़ेगा, बिल्कुल फ्री में ही आप सब कुछ बना पाओगे। तो इस वीडियो आप इसमें हम थोड़ा आपको मैं आपको एडिट करके बताऊंगा। जैसे कि यहाँ हमने इस इंस्टाग्राम पोस्ट को हम एडिट करेंगे आपके सामने। तो थोड़ा मोबाइल मेरा स्लो है इसलिए थोड़ा प्रोसेस ले रहा है। इसको डिलीट करेंगे। नेट के हिसाब से भी ये लोड होने में देर लगती है और फाइल भी कुछ बढ़िया बड़ा हो गई। तो ये है वो आपकी पोस्ट है, ओपन होके आ गई है। इसमें आपको कुछ भी नहीं करना, जो भी आपको टेक्स्ट या फोटो कुछ भी चेंज करना है उस पर क्लिक करना है और आप कोई भी आप इसमें कर सकते हो, कोई भी चेंज कर सकते हो जो भी आपका मन चाहे। तो यहाँ आपको एडिट करने के लिए इसमें क्लिक करना है डबल और यहाँ से आपको इस टेक्स्ट को और निकाल देना है और यहाँ आपको कोई भी जो भी टेक्स्ट है वो आपको लिखना है। मैं जैसे मेरा चैनल का नाम लिखता हूँ, देखो यहाँ आप देख सकते हो। अगर इसमें आपको फ्रंट ये अच्छे नहीं लग रहे तो आप फ्रंट भी चेंज कर सकते हो। फ्रंट भी काफ़ी सारे यहाँ दे रखे हैं और आप इसमें ऐड भी कर सकते हो। तो मैं इसमें देखो कैसे चेंज हो रहा है। काफ़ी सारे पेड भी हैं और फ्री में भी ज़्यादा कुछ मिलता है इस एप्लीकेशन में। तो आपको जो भी अच्छा लगे वो टेक्स्ट आपको ले लेना है। अगर आपको इसको नहीं चाहिए आपको ये, तो आप इसे डिलीट भी कर सकते हो। छोटा करना है और यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हो। जैसे मैं ये देखो, अगर आपको कुछ ऐड करना है तो आपको प्लस के आइकन पे क्लिक, क्लिक करना है और आपको क्या ऐड करना है, डिज़ाइन ऐड करना है तो आप यहाँ से डिज़ाइन ऐड कर, कर सकते हो। एलिमेंट यहाँ से कर सकते हो। एलिमेंट भी आपको काफ़ी सारे मिलता है, जैसे ये वैलेंटाइन डे का स्टिकर है, फोटोज़ है, वीडियो है, ऑडियो है, चार्ट है, टेबल्स है, फ्रेम है, ग्रेड है, कलेक्शन है। आप जो भी ऐड करना चाहते हो आपको यहाँ से मिल जाएगा। कोई भी चार्ज आपको पे करना नहीं पड़ेगा। इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप यूट्यूब बैनर बनाना है, इंस्टाग्राम स्टोरी बनाना है, पोस्ट बनानी है तो आपको Canva यूज़ करना चाहिए। इसमें जो प्रो आइटम है उसका आपको पे करना पड़ेगा, लेकिन फ्री में भी बहुत कुछ आपको मिल जाएगा, आपको पेड की ज़रूरत ही नहीं रहेगी। तो मैं इसमें ऐड करना चाहता हूँ।
सर्कल, तो देखो सर्कल आपको कितने सारे मिल गए हैं। आप कोई भी सर्कल यूज़ कर सकते हो। जैसे कि मुझे ऐड करना है ये सर्कल, तो मैं इसको क्लिक करता हूँ। देखो आ गया मेरा सर्कल। तो मैं यहाँ इसको रख देता हूँ। मैंने यूँ ही आपको समझाने के लिए ये शेप रखा है, तो तो आपको ये समझने के लिए ही है। आप यहाँ ये शेप सही नहीं है, लेकिन आपको समझाने के लिए मैंने ये शेप लिया है। अगर आपको कोई भी फ़ोटो ऐड करनी है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ आपको गैलरी में जाना है और यहाँ से आप कोई भी फ़ोटो आप ले सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ, यहाँ मैंने रिकेन सिलेक्ट कर रखा है, आप यहाँ से कोई भी फ़ोटो ले सकते हो। देखो फ़ोटो को आपको यूँ ही ऐड कर लेना है और ऐड पेज में क्लिक करना है, ऐड न्यू में नहीं करना है। तो आपका ये फ़ोटो आ चुका है। यहाँ से आप इसे किसी भी जगह एडजस्ट कर सकते हो, चाहे आपकी फ़ोटो हो तो आप भी अपने फ़ोटो को लगा सकते हो। अगर आपको यहाँ इस फ़ोटो की जगह ही आपको रिप्लेस करना है तो इस रिप्लेस के आइकन पे क्लिक करना है। मैं आपको बता दूँ, रिप्लेस का आइकन यहाँ आपको रिप्लेस का आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे भी क्लिक करोगे आपके सामने ये पॉपअप खुलेगा और यहाँ आपको सिलेक्शन करने के लिए आपको फ़ोटो मिल जाएगी। इसमें से आप कोई भी फ़ोटो ऐड करके जो भी आपको फ़ोटो ऐड करना चाहते हो आप ऐड कर सकते हो। और मैं वापस जाता हूँ। इसमें आपको इफ़ेक्ट डालनी है तो आप इफ़ेक्ट इफ़ेक्ट्स पर क्लिक करके आप इसमें इफ़ेक्ट भी डाल सकते हो। जैसे इसमें काफ़ी सारे इफ़ेक्ट हैं, यहाँ ब्लर है, तो ब्लर आप देखो कितना ब्लर हो रहा है। तो आपको इसको ब्लर करना है। देखो मैं इसको ब्लर करना चाहता हूँ, इफ़ेक्ट्स में जाना है, यहाँ भी इफ़ेक्ट्स में ब्लर, तो मैं ब्लर देखो जो सर्कल है वो काफ़ी सारा ब्लर हो चुका है। यहाँ से वो डार्क हो, यहाँ यहाँ से फोकस हो रहा है और यहाँ से ब्लर हो रहा है। उसके बाद या आता है काफ़ी सारे इफ़ेक्ट इसमें लगा सकते हो आप। जैसे कि यहाँ फोकस है, देखो अपने हिसाब से इसको आपको सेट करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ आता है फ़िल्टर। फ़िल्टर भी आपको काफ़ी सारे मिल सकते हैं। तो देखो कौन सा कलर आप यूज़ करना सकते हो चाहते हो वो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो। देखो आपको कई सारे फ़िल्टर मिल जाएंगे, जो भी आपको सूट अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग चाहिए वो आप यहाँ से ले सकते हो। इसके बाद आता है एडजस्ट। तो एडजस्ट में आपको टेम्परेचर, आपका जो भी टेम्परेचर आप रखना चाहते हो रख सकते हो। टेम्परेचर, टेम्परेचर से येलोनेस आएगी, देखो brightness, contrast, highlight, shadow, shadow भी आप बना सकते हो अगर टेक्स्ट हो तो काफ़ी अच्छा लगेगा। फ्लावर या काफ़ी सारी यहाँ आपको एडजस्ट करने के लिए ऑप्शन मिलेंगे। उसके बाद आता है क्रॉप। तो अगर आप इसे क्रॉप करना चाहते हो तो आप इसको क्रॉप भी कर सकते हो, जो कि आपके डन कर, जो भी आपको क्रॉप करना है वो सिलेक्ट करके डन पे क्लिक करोगे तो ये आपका जो सर्कल है वो क्रॉप हो चुका है। उसके बाद आता है फ्लिप। अगर आप फ्लिप करना चाहते हो तो फ्लिप भी हो सकता, अप डाउन भी हो सकता है। और उसके बाद आता है एनिमेटेड। तो अगर आपको एनिमेट एनिमेशन लगाना है इसमें भी तो आपको एनिमेशन पे यहाँ सिलेक्ट करके क्लिक करना है। तो आप देख सकते हो आपका एनिमेशन है वो लग चुका है। देखो, तो आप इसमें जिप फाइल भी बना, बना सकते हो। और इसके बाद आता है ट्रांसपेरेंसी। तो इसको आपके 100 से डाउन करोगे तो आप देख सकते हो कितनी ट्रांसपेरेंसी हो रही है। उसके बाद आता है लेयर। तो लेयर है वो आप देख सकते हो आप इसमें कितने ज़्यादा लेयर ले रखे हैं। इसमें आपको अप डाउन करना है तो आप अप डाउन कर सकते हो। जैसे कि मैं मुझे ये फ़ोटो है उसको ऊपर लाना है तो इस डॉट पे क्लिक करना है और उसको आ, क्लिक वहीं हो दबाए रखना है और आपको ऊपर लाना है। अगर आपको ये देखो हमें ये है वो ऊपर लाना है तो मैं ऊपर लाऊंगा तो देखो उस फोटो की जो मेल है उसकी ऊपर आ चुका है। आपको समझ आ जाए आ गया होगा। तो इसके बाद लेयर के बाद आता है पोजीशन। तो आपको पोजीशन सेट अगर ऐसे नहीं करनी तो आप ऐसे भी कर सकते हो। जैसे पोजीशन है या ले, लेयर की पोजीशन है। अगर आपको इसको अप करना है तो अप भी कर सकते हो, डाउन करना है तो डाउन भी कर सकते हो। इसमें भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। फिर बार आता है अगर आपको इसको कॉपी करना है, यहाँ की क्लिक करोगे तो ये कॉपी हो जाएगा और यहाँ आपको पेस्ट करना है तो आपका जो भी पास पास्ट करोगे उतना आपको वो है वो मिल जाएगा जो भी आपने कॉपी किया हो उसमें। इसके बाद आता है मल्टीपल आपको सिलेक्ट करना है तो आप देख सकते हो कैसे मल्टीपल आप सिलेक्ट कर सकते हो। कमेंट करना, कमेंट आपको लिखना है तो कमेंट भी लिख सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ लिख दिया है, सॉरी।
उसके बाद ब्रिंग फॉरवर्ड है, इसको हम सिलेक्ट हटा देते हैं। तो अगर आपको इसको इस लेयर के पीछे जाना है, जाने देना है, तो आपको इसको देखो, ये आप अपना जो एक कलर वाला जो पार्ट है वो नीचे चला गया है। अगर आपको इसको ऊपर लाना है तो आपको ये क्लिक करके ऊपर ला सकते हो। उसके बाद आता है लिंक, तो इसमें आपको लिंक डालनी है। अगर आपको इस फोटो पे कोई आ, क्लिक करे और वो अपने लिंक या वेबसाइट पे चला जाए तो यहाँ आपको लिंक को अटैच कर देना है। तो आपकी फ़ोटो पे क्लिक करने से ही आपकी साइट आपका जो भी जहाँ भी आपको बंदे को ले जाना चाहते हो वहाँ आप ले जा सकते हो। और इसको आपको लॉक करना है, यदि इसको हटाना नहीं है तो यहाँ से आपको लॉक पे क्लिक कर देना है, ये हटेगा नहीं, बिल्कुल मूवमेंट नहीं करेगा। उसके बाद आता है अल्टरनेटिव टेक्स्ट, तो इसमें आपको टेक्स्ट लिखना है, सेव करना है, तो वो आपका अल्टरनेटिव टेक्स्ट है वो लग चुका है। इसके बाद अब अगर आपको ये डिलीट करना है तो आपको डिलीट के साइन पे यहाँ से भी आप डिलीट कर सकते हो। इसको तो हमने लॉक किया है, अगर आपके इसमें छेड़छाड़ करना है तो वो पहले लॉक खोलना होगा, फिर बार आप कुछ भी उसमें छेड़छाड़ कर सकते हो। तो इतना हो गया। यहाँ से आपको कोई भी जो भी आपका प्रोजेक्ट है वो ले सकते हो। मुझे यही खोलना है तो मैं यहाँ वापस आ जाऊँगा। इसके बाद आता है ब्रांड हुल, तो ये है वो पेड़ है, इसलिए इसमें ये मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। अपलोड यानी आपने जो भी अपने फ़ोटो अपनी गैलरी में से इस Canva में लिया है वो आपको अपलोड सेक्शन में मिल जाएगा। तो इसमें अब ड्रॉ ड्रॉ ऑप्शन यहाँ आपका हमारा बाकी रह गया था, तो ड्रॉ ऑप्शन से आप ड्रॉ कर सकते हो। जैसे भी आपका जो भी जैसे भी आप ड्रॉ करना चाहते हो आप ड्रॉ कर सकते हो। उसके बाद आता है प्रोजेक्ट, तो आपका जो भी प्रोजेक्ट होगा वो यहाँ आपको दिख दिखाई देगा। मैंने इतने प्रो, जो प्रोजेक्ट है वो मैंने यूज़ किए हैं तो वो आपको यहाँ दिखाई देगा। अब इसमें आप फोल्डर भी बना सकते हो अपने हिसाब से। उसके बाद आप यहाँ आपको ऐप का ऑप्शन जो है वो मिल जाएगा। तो आप यहाँ कोई भी आपका जो लोगो है वो आप लगा सकते हो, जैसे कि यूट्यूब का यूज़ करना चाहते हैं तो आप देखो।
तो ये तो हो गई आप कोई भी पोस्ट एडिट करना चाहते हो उसके बारे में। तो सॉरी, मैं वापस आ जाऊंगा। अब अगर आपको अगर आपको इंस्टाग्राम की सॉरी आपको अगर यूट्यूब का बैनर या थंबनेल बनाना है तो आप क्या करोगे, तो आपको पहले तो यहाँ प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। प्लस के आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ आपको ऑप्शन सारे मिल जाएंगे। आप क्या बनाना चाहते हैं, डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं, डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं, mobile video, your story, Instagram story, Instagram post, invitation card, YouTube YouTube thumbnail, YouTube banner, video, Facebook post या photo collage, logo, poster, resume, A four document, photo wallpaper, काफ़ी सारा यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाएगा। और फेसबुक कवर भी आप बना सकते हो और आप कोई भी कस्टमाइज कस्टम साइज भी यूज़ करना चाहते हो तो भी आप यहाँ से आप कस्टम साइज ले सकते हो। आपको यदि ये पता होना चाहिए कि मुझे कौन सी साइज का फ़ोटो या पोस्ट बनानी है। तो मैं इसको कैंसिल करता हूँ। मैं यहाँ आपको एक यूट्यूब थंबनेल बना बनाता हूँ। आपको यूट्यूब थंबनेल पे क्लिक करना है तो आपको यहाँ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। तो मेरा मोबाइल थोड़ा स्लो है इसलिए थोड़ा प्रोसेस ले रहा है। इसमें <clears throat> आपको टेम्पलेट ही भी मिल जाएंगे, काफ़ी सारे हैं। तो यहाँ से आप कोई भी टेम्पलेट है वो यूज़ कर सकते हो, कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। आपको थोड़ा इसमें चेंज कर देना है कि यहाँ आपको टेक्स्ट चेंज करना है, फ़ोटो चेंज करनी है, टेक्स्ट का जो फॉन्ट है वो आपको चेंज कर देना है, कलर चेंज कर देना है, थोड़ी कलर ग्रेडिंग भी करनी होगी। तो आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। यहाँ से आप कोई भी है वो यूज़ कर सकते हो। जैसे कि मुझे इसमें से आ, ये हाँ मेरा अगर ट्रैवलिंग का जो यूट्यूब चैनल है तो मैं इसमें ये को इसमें फ़ोटो को रिप्लेस करना है, मुझे कुछ नहीं करना। यहाँ आपको लिख देना है कुछ भी, आपका चैनल का नाम या कोई भी अट्रैक्टिव वर्ड यहाँ लिख देना है, जिससे कि बंदा कोई भी आए तो आपकी थंबनेल देख के आपके वीडियो को देखें। तो आपको इसमें कुछ नहीं करना, थोड़ा बहुत ही उसका बैकग्राउंड का कलर भी आप चेंज कर सकते हो। इसमें सॉरी कलर देखो आप इसमें कोई भी कलर चेंज कर सकते हो, आपका जो भी मन चाहे, तो ये अच्छा है। तो इसे आप कोई भी इसमें वो है कर सकते हो। तो मैंने आपको सभी ऑप्शन आपको समझा दिए हैं। तो इसको ले इसको डाउनलोड करने के लिए आपको इस, अगर आपका ये फ़ोटो रेडी हो गया, बैनर रेडी हो गया या पोस्ट रेडी हो गया, तो आपको इसको डाउनलोड करने के लिए इस डाउनलोड वाले आइकन पे आपको क्लिक करना है। जैसे कि मैं इसको क्लिक करता हूँ तो हमारी डिज़ाइन है वो प्रिपेयरिंग हो रही है, प्रिपेयरिंग हो रही है। प्रिपेयरिंग होने के बाद आपको देखो ये डिज़ाइन आपकी कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ ये जो ऐप है वो रेटिंग मांग रही है, पर मुझे अभी नहीं देनी है तो मैं इसको कर देता हूँ स्किप। इसको आपको कर देना है शेयर इसमें। तो ये हमारा फ़ोटो है वो बन के आ चुका है। तो आप देख सकते हो हमारा फ़ोटो रेडी है। तो फ्रेंड ये था आज का वीडियो। तो मुझे आशा है कि आपको ये इस वीडियो में पूरा नॉलेज मिल गया होगा। तो फ्रेंड अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक कर दे, कमेंट कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बगल में रही घंटी को ऑल पे सेट कर दे, ताकि जो भी वीडियो जब भी मैं मेरे चैनल पर वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो इसी के साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत।